Hello guys, welcome to all of you, welcome बच्चों। आज हम जो टॉपिक पढ़ रहे हैं उसका नाम है इंसर्ट Missing Character. हमने एक टॉपिक पढ़ा था पहले जिसका नाम था सीरीज। ये टॉपिक लगभग लगभग वैसा वैसा लगता है, बट नो, वैसे बिल्कुल वैसे क्वेश्चंस नहीं आते। मैं आपको इसमें दिखाऊंगा कि किस तरह के डिफरेंट क्वेश्चंस हमारे बनते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, लास्ट तक देखिएगा, पूरा टॉपिक समझ में आएगा और पूरा टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है। पेपर में सवाल बिल्कुल आते हैं इसके, ठीक है। चलो शुरू करते हैं टॉपिक। बट टॉपिक शुरू करने से पहले बेटा वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलो सीधा चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो लिख लीजिए सबसे पहले टाइप वन प्रॉब्लम्स जो आती हैं हमारी। टॉपिक का नाम लिख लिया आपने, टॉपिक का नाम है इंसर्ट Missing Character. अब होगा क्या इसमें मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला टाइप है एक एक चीज़ को लिखना, क्योंकि लिखने से ही चीज़ें समझ में आती हैं। बिना लिखे हम समझ तो लेते हैं बट हमारा माइंड भूल जाता है बेटा। जब तक आप कोई काम को दो तीन बार रिपीट नहीं करते तब तक वो काम हमारा बिल्कुल हंड्रेड परसेंट समझ में नहीं आता। चलो, problem involving circles and squares. तो इसका क्या मतलब है, होगा क्या, देखो यहाँ पे ये चार नंबर्स आउटसाइड होंगे, A B C D. Circle या स्क्वायर के बाहर चार नंबर लिखे होंगे, एक नंबर अंदर लिखा होगा। अब इसके अंदर जनरली ऐसा जब सवाल आएगा तो आपको ए बी सी डी की कुछ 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 वैल्यू दी होगी और ई की वैल्यू आपको निकालनी होती है। अब आप कहेंगे हम कैसे निकालेंगे सर, इसमें तो पैटर्न कुछ भी बन सकता है। बिल्कुल सही बात है, पैटर्न हमारा कुछ भी बन सकता है। अब लेकिन कुछ कॉमन पैटर्न होते हैं जिनमें से हमें मिल ही जाता है, तो मैं वो लिखवा देता हूं आपको। देखो, हो सकता है, हो सकता है नंबर वन, हो सकता है कि जो ई का वैल्यू है वो चारों को ऐड करके आ जाए, A plus B plus C plus D. हमें चेक करना पड़ेगा। अच्छा, अब आप कहोगे सर ऐसे कैसे चेक करेंगे, तो यहाँ पे जो क्वेश्चन आएंगे हमारे पास उसमें एक सर्कल नहीं होगा बेटा, कम से कम भी दो सर्कल होंगे और फिर एक तीसरा सर्कल होगा जिसमें वैल्यू पूछी होगी। आप समझ रहे हो? देखो मैं आपको क्वेश्चन दिखाता हूँ एक बार। जैसे ये देखो, ये दो सर्कल है यहाँ पे पहले वाले क्वेश्चन में और ये तीसरा सर्कल है। तो इन दो सर्कल से हमें पैटर्न निकालना है और इस तीसरे में उसको इंप्लीमेंट करना है, क्वेश्चन मार्क की जगह पे हमें पुट करना है। तो आप कहेंगे कैसे करेंगे सर, वही समझा रहा हूँ। तो हो सकता है पैटर्न ये वाला बने, नंबर टू। और क्या हो सकता है, हो सकता है इनकी प्रोडक्ट करके पैटर्न आए, A into B into C into D, हमें पता नहीं है, इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ क्या क्या हो सकता है। हो सकता है बेटा, हो सकता है कि इनकी एवरेज करके आए ई का वैल्यू, मतलब कि A plus B plus C plus D divided by four करके आए। और क्या हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है कि इनका इंडिविजुअल अंडर रूट लेके ऐड किया गया हो। मतलब कुछ भी पैटर्न बन सकता है, आप समझ रहे हैं ना। मतलब ऐसे कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, कुछ भी हो सकता है कि पहले इनको ऐड किया हो फिर उसका रूट ले लिया हो, that is root plus A plus B plus C plus D. हो सकता है कि पहले इनको ऐड किया हो फिर उसका क्यूब रूट ले लिया हो, मतलब कि A plus B plus C plus D का क्यूब रूट। तो ऐसे करके कुछ भी पैटर्न बन सकता है, कुछ भी हो सकता है। और बताता हूं, हो सकता है कि इन सबको बच्चों सम किया हो, इन सब का सम किया हो और उसको हमने किसी नंबर से फिर बाद में मल्टीप्लाई कर दिया हो, ठीक है ना। कुछ भी, मतलब आप समझ पा रहे हो। यहाँ पे कभी ये मत समझना कि जो सर ने बताए हैं वही होंगे, बट मैं बड़े कॉमन कॉमन से पैटर्न बता रहा हूँ जो मुझे मिले हैं प्रीवियस ईयर्स में। जितने भी क्वेश्चन आए हैं उनमें बड़े कॉमन कॉमन से पैटर्न है ये वाले। और क्या हो सकता है, हो सकता है कि इन सब का प्रोडक्ट लिया हो, A into B into C into D, और बाद में डिवाइड बाय एन कर दिया हो। ये एन क्या है सर? एन कोई भी वैल्यू हो सकती है, हमें नहीं पता। वन हो सकती है, टू हो सकती है, थ्री हो सकती है, फोर हो सकती है, कोई भी वैल्यू हो सकती है। बड़े क्वेश्चन की तरफ, सीधा सवालों की तरफ चलते हैं और इन चीज़ों को समझते हैं जरा कैसे इंप्लीमेंट करेंगे। कोई मुश्किल नहीं है, आराम से इंप्लीमेंट कर सकते हो आप, जरा ध्यान से समझना। आ जाओ, ये लो पहला सवाल, बिल्कुल पेपर में आया हुआ सवाल है और देखो कैसे करेंगे। पैटर्न ढूंढो। आपको तो ये देखना है बेटा, ये ए बी सी डी ये चार वैल्यू है, देखो फोर टू वन वन। तो अगर कुछ भी समझ ना आए पहले इनको ऐड तो कर दो, कर दो चारों को add. Four plus two plus one plus one कितना बन गया ये? ये एट बन गया, लेकिन मिडल में कितना लिखा हुआ है? टू लिखा हुआ है। अभी कुछ समझ नहीं आ रहा, इनको भी ऐड करके देखो एक बार। आप कहेंगे sir sixteen plus five plus four plus two बन गया। मैंने कहा बिल्कुल सही बात है। तो ये बन गया हमारा ट्वेंटी फाइव। अच्छा ट्वेंटी कितना बन गया ये? ट्वेंटी वन, ट्वेंटी सेवन बन गया, लेकिन यहाँ थ्री लिखा हुआ है। कोई पैटर्न समझ में आ रहा है? आ गया होगा। कोई पैटर्न समझ में आया बेटा? आ गया होगा। कौन सा? देखो एट आया तो टू लिखा हुआ है, तो ये क्यूब रूट बनेगा। ट्वेंटी सेवन है तो थ्री लिखा हुआ है, तो ये क्यूब रूट बनेगा। बस जंग जीत ली हमने, पैटर्न ढूंढ लिया, जंग जीत ली, अब कोई दिक्कत ही नहीं है। बस इस चीज को आप इंप्लीमेंट कर दो अगले वाली फिगर पे। चलो करो मेरे साथ, बोलो क्या लिखें। हम कहेंगे कि सर सबसे पहले इन्हें ऐड करेंगे। मैंने कहा कर दो। तो ऐड किया तो ये हमारा बना वन ट्वेंटी फाइव। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम क्या कर रहे थे साथ में, लॉजिक क्या था? लॉजिक था सर क्यूब रूट निकालना, तो क्यूब रूट निकालो, पाँच आना चाहिए आंसर। तो बच्चों इस क्वेश्चन मार्क की जगह फाइव आएगा, फाइव ही सवाल का आंसर है, ऑप्शन डी सवाल का उत्तर हो जाएगा, यही सवाल का आंसर है। देखो मजा आया सवाल करके, कुछ भी नहीं था क्वेश्चन में, आराम से कर सकते हैं हम ऐसे ऐसे सवाल, बस पैटर्न ढूंढना है और आंसर देना होता है। अब आप कहोगे कि क्या सर हमें सब में पैटर्न मिल जाएगा? सब में नहीं मिलेगा बेटा, हो सकता है किसी में ना ढूंढ पाओ, लेकिन आपको तीस सेकंड के अंदर अंदर या एक मिनट के अंदर अंदर ये पता लग जाएगा कि मुझे मिलने वाला है या नहीं मिलने वाला पैटर्न। और बिलीव मी ninety five percent question में, मतलब कि बीस में से उन्नीस क्वेश्चन में आप पैटर्न ढूंढ लोगे। इतना ही तो चाहिए, इतना ढूंढ लिया तो काम हो गया अपना, ठीक है। ना ढूंढा जाए तो छोड़ देना, जरूरी नहीं है कि वहां पे बैठे रहना हमें उस सवाल पे। चलो बाय the way ये लो सेकंड क्वेश्चन, इसमें स्क्वायर बना हुआ है, क्वेश्चन वैसा ही है, कैसे करोगे? अब आप कहेंगे कि सर नंबर ये वाले लिखे हुए हैं आउटसाइड में, मतलब बाहर की तरफ ये, अंदर फाइव सेवन है। हमने कहा सबसे पहले तो ऐड करेंगे, ऐसे तो समझ नहीं आता। Fourteen plus ten plus nineteen plus six, add से शुरुआत करो, अगर ऐड में कुछ ना मिले तो मल्टीप्लाई करो, ठीक है। फिर एवरेज निकाल के देखो, कुछ तो मिल ही जाएगा हमें। जैसे इसमें अगर मैं ऐड करता हूँ Twenty four plus nineteen, forty three plus six, forty nine, forty nine या सेवन लिखा हुआ है, ठीक है, अभी तो नहीं कुछ ज़्यादा पता लग रहा। ये लो नेक्स्ट वाला, ट्वेंटी प्लस थर्टी, ये वाले ले रहा हूँ मैं, ठीक है, ट्वेंटी थर्टी फोर्टी टेन, तो फोर्टी प्लस टेन कितना बन गया ये वाला टोटल, ये बन गया हमारा हंड्रेड, लेकिन लिखा तो टेन हुआ है। लॉजिक समझ में आया? आया, आ गया होगा, लॉजिक समझ में आ गया होगा। फोर्टी नाइन है तो सेवन, क्या लिया है इसका अंडर रूट, यहाँ पे हंड्रेड है तो यहाँ टेन लिखा हुआ है, क्या लॉजिक है इसका अंडर रूट। तो बस जंग जीत ली तुमने, क्योंकि अंडर रूट करके हमें अंदर वाला मिल रहा है, अंडर रूट करके अंदर वाला मिल रहा है। यहाँ पे भी वही पैटर्न बनेगा, पैटर्न वही लेना है, लॉजिक वही उठाना है। तो करो forty two plus forty eight plus thirty plus twenty four बच्चों, तो क्या बन गया ये, ये बन गया हमारा ninety, ninety plus thirty, one twenty, one forty four, लेकिन हमें लेना है अंडर रूट, अंडर रूट करके आएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व आंसर होना चाहिए, इसकी जगह पे आएगा twelve answer, option A answer होना चाहिए, यही सवाल का उत्तर है। This is the right answer of this question. I am sure बच्चों का कॉन्फिडेंस बढ़ रहा होगा, लेकिन एक सवाल आ रहा है बच्चों के मन में कि सर अभी आसान लग रहे हैं क्योंकि सीधे सीधे आ रहे हैं आंसर। तो मैं आपको और भी पैटर्न्स दिखाऊंगा अभी, लेकिन इसमें और कैसे क्वेश्चन इन्वॉल्व होते हैं बेटा पहले वो बता दूं, ठीक है। एक बार देखो, मेरा मानना है एक बार चीज़ समझ में आ जाए ना, फिर मुश्किल कितना भी दे दो क्वेश्चन, बच्चे समझ जाते हैं। ये लो ये वाला एक पैटर्न और बताता हूँ। देखो क्वेश्चन इस तरह के भी बनते हैं सर्कल्स पे, मतलब कि तीन में डिवाइडेड होगा, ये ए होगा ये बी होगा, इन पे कोई कोई लॉजिक बन के सी आया होगा। अब क्या लॉजिक हो सकता है? वही लॉजिक हो सकता है जो पहले बताया था। हो सकता है सी का वैल्यू इनको ऐड करके आए, और क्या हो सकता है? हो सकता है सी का वैल्यू इनका प्रोडक्ट करके आए, और क्या हो सकता है? हो सकता है सी का वैल्यू इनको सब्ट्रैक्ट करके आए, और क्या हो सकता है बेटा? हो सकता है सी का वैल्यू इनका एवरेज लेके आए, और क्या हो सकता है सर? और क्या हो सकता है बताओ? सी का वैल्यू अंडर रूट करके आए ए प्लस बी का, और क्या हो सकता है? सी का वैल्यू क्यूब रूट लेके आए ए प्लस बी का। कुछ भी पैटर्न बन सकता है। हो सकता है कि ए का वैल्यू, ए नहीं सॉरी, सी का वैल्यू, हो सकता है कि सी का वैल्यू हमारा इन दोनों को ऐड करके फिर किसी नंबर से मल्टीप्लाई करके आए, any number, any is any number. हो सकता है कि किसी नंबर से डिवाइड करके आए, दोनों को ऐड किया, और हो सकता है किसी से डिवाइड करके आए। तो कुछ ना कुछ तो पैटर्न बन ही जाएगा यार, चिंता मत करो, ठीक है। हो सकता है कि दोनों की मल्टीप्लाई किया फिर डिवाइड बाय किसी नंबर से डिवाइड करके आए, लेकिन पैटर्न समझ में आ जाएगा, बिल्कुल क्वेश्चन से समझ में आ जाएगा। लेकिन इन्हीं में से मोर और लेस हमें पैटर्न मिलता है, बहुत ज़्यादा ऐसा गड़बड़ पैटर्न नहीं मिलेगा बेटा जिसको आप सोच भी ना सको। और ये सोचना आसान होता है, जब हमारी प्रैक्टिस हो जाती है ना, दिक्कत नहीं आती है। ये लो क्वेश्चन दिखाता हूँ मैं, सीधा चलते हैं सवाल की तरफ। तो क्वेश्चन है हमारा ये वाला, देखो सवाल है ये वाला, लिख लो इसको थर्ड क्वेश्चन बना के। ये तीसरा सवाल है हमारा, कहता है कि choose the option that will replace the question mark यहाँ पे in the following pattern, following problem. तो बताओ ये ए है ये बी है, यही है ना। तो नाइन प्लस फोर थर्टीन, लेकिन थर्टीन का फिफ्टी से कोई रिलेशन नहीं है, ना कोई मल्टीपल है ना कोई एवरेज करके आया है। सब्ट्रैक्ट करके देखो, आप कहेंगे सर नाइन माइनस फोर कितना आया, मैं पूछूँगा, आप कहेंगे सर फाइव आया अभी तो, लेकिन कितना लिखा हुआ है फिफ्टी। अभी रुक जाओ, यहाँ सब्ट्रैक्ट करके देखो सेवन माइनस थ्री कितना आया फोर, लेकिन यहाँ कितना लिखा हुआ है फोर्टी। पैटर्न समझ में आया? पैटर्न समझ में आया? फाइव बनाइए बेटा, तो इसका मतलब यहाँ फिफ्टी है, तो इंटू टेन करके फिफ्टी बना होगा ये। यहाँ देखो seven minus three four into ten करके फोर्टी बना होगा ये। पैटर्न समझ में आ गया? पैटर्न ये बना है कि ए और बी को सब्ट्रैक्ट करो और साथ में मल्टीप्लाई करो टेन को। पैटर्न क्या बना है, ए और बी को मल्टीप्लाई माइनस करो और मल्टीप्लाई करो टेन से, आंसर आ जाएगा। ट्वेल्व में से थ्री को माइनस करो और मल्टीप्लाई करो टेन से, तो nine into ten can we say ninety बनना चाहिए आंसर। तो आंसर ऑप्शन बी आंसर बनेगा। यही सवाल का उत्तर है, यही सवाल का आंसर है। This is the right answer of this question. Logic ढूंढो आंसर निकालो, लॉजिक ढूंढो आंसर निकालो, बस इतना सा काम करना है हमें, बस इतना सा काम करना है हमें। ये लो ये वाला सवाल, ये लो इसी चीज को ट्रायंगल पे, हाँ जी, choose the option that will replace the question mark. बताओ क्या करें। सबसे पहले देखो मुझे तो एक ही चीज समझ में आती है, यहाँ टेन या टू, ट्वेल्व और यहाँ एट। बेटा पहले ऐड करो, ten plus two plus eight twenty, twenty का थर्टी टू से कोई लेना देना नहीं है। या इधर देखो fourteen plus four nineteen plus twenty two thirty six से कोई लेना देना नहीं है। तो मैंने क्या बोला था, प्लस नहीं तो मल्टीप्लाई करो। चलो करके देखते हैं, टेन इंटू टू इंटू एट कितना बना, ट्वेंटी एट जा वन सिक्सटी, लेकिन यहाँ थर्टी टू लिखा हुआ है। अच्छा यहाँ भी करना, fifteen into four into three one eighty, लेकिन यहाँ थर्टी सिक्स लिखा हुआ है। कुछ समझ में आया? देखो ये वन सिक्सटी है तो डिवाइड बाय वन सिक्सटी है, डिवाइडेड बाय फाइव हुआ होगा बेटा। यहाँ देखो ये वन एट्टी है, डिवाइड बाय फाइव हुआ होगा, तभी तो ये थर्टी टू और ये आपका देखो थर्टी सिक्स बनेगा। पैटर्न समझ में आया? आ गया सर, आया? क्या पैटर्न बना बताओ? पैटर्न बना बेटा हमारा, पैटर्न बना यहाँ पे A into B into C है ना, A into B into C, आगे क्या बना बताओ, A into B into C, और आगे लोगे आप इसमें डिवाइडेड बाय, किससे डिवाइड करोगे, डिवाइडेड बाय फाइव। बस ये पैटर्न बना है यहाँ पे, डिवाइडेड बाय फाइव, इतना करना है आपको, ठीक है ना। So A into B into C divided by five, ये हमें मिल गया बेटा। हमें ये पता लग गया है कि इस क्वेश्चन में जो पैटर्न हमारा बन रहा है वो है A into B into C divided by five. देखो यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, बस यही पैटर्न हमें यहाँ पे लगा देना है और हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे? देखो यहाँ पे ये बन गया हमारा twenty into three into four और डिवाइडेड बाय फाइव करेंगे तो ये बन गया हमारा कितना, फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट। फोर्टी एट क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए। देखो फोर्टी एट क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए और यही सवाल का आंसर है। समझ में आया ये सबको? देखो twenty into four eighty, eighty three जा two forty divided by five, that is forty eight. तो आंसर ऑप्शन ए सवाल का उत्तर हो जाएगा। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया बेटा। मैंने दो तरह के प्रॉब्लम्स आपको दिखाए हैं अभी तक, एक तीसरे तरह का भी दिखाता हूं आपको क्वेश्चन कैसा मिल सकता है और बिल्कुल आराम से आप कर सकते हो। देखो कई बार यहाँ पे तो अभी तक क्वेश्चंस में क्या था, नंबर्स थे, कई बार इनकी जगह पे अल्फाबेट्स हो सकते हैं जिनको हमें नंबरिंग देनी पड़ेगी। अल्फाबेट्स का मतलब क्या है, A B C D E F G H I J K L M, कहाँ तक, जेड तक। उनकी नंबरिंग क्या होगी, one two three four five six seven eight, है ना। जेड को क्या मिलेगा, ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। इसको कोडिंग डिकोडिंग में भी मैंने बताया था आपको काफ़ी डिटेल में, लेकिन मैं आपको याद दिला दूं, जैसे ये क्वेश्चन है, choose the option that will replace the question mark, यहाँ पे क्या आएगा, तो यहाँ पे सारे ही हमारे पास नंबर्स नहीं है, क्या है, अल्फाबेट्स हैं। तो याद रखो एक छोटी सी टेक्निक ऐसे क्वेश्चंस को करने की जिसका नाम है ई जोटी, है ना। इसकी बात मैं पहले भी कर चुका हूं अपने पुराने वीडियोस में। ई जोटी में ई स्टैंड्स फॉर फाइव बच्चों, हाँ, J stands for ten, O stands for fifteen, T stands for twenty and Y stands for twenty five. E जोटी, ई जोटी, ई जोटी। अब ये कैसे लगेगी, ये बहुत आसान है। देखो मतलब इससे वैल्यू याद हो जाएंगी। ई की अगर फाइव है तो एफ की सिक्स हो जाएगी, ऐसे करके। वाई अगर ट्वेंटी फाइव है तो जेड कितना है, ट्वेंटी सिक्स है। तो इससे हम पता लगा सकते हैं। जैसे आप जल्दी से बताओ, आप वैसे भी निकाल लो जैसे आपको ठीक लगे। ए कितना है, ए वन है। पहले नंबरिंग दे दो। कभी भी ऐसा सवाल पेपर में आ जाए जिसमें हमें Missing Character को इंसर्ट करना है लेकिन अल्फाबेट्स में दिए हुए हैं, सबसे पहले उनको नंबरिंग में बदलो, तभी कुछ देख पाएंगे, ठीक है। जैसे जे कितना है, जे टेन है मैंने बताया। ओ कितना है, ओ फिफ्टीन है सर। ई पाँच था तो एफ कितना हो गया, सिक्स हो गया। E F, E F G, G seven हो गया, सही है इतना। और हमें बताना है क्वेश्चन मार्क का वैल्यू। तो इनमें मैं बता दूं बेटा, इनमें जनरली जो पैटर्न बनता है वो अपोजिट्स में बनता है। किसमें बनता है, डायमेट्रिकली अपोजिट्स में। जैसे वन के डायमेट्रिकली अपोजिट में फिफ्टीन है, सिक्स के डायमेट्रिकली अपोजिट में टेन है और सेवन के डायमेट्रिकली अपोजिट में ये क्वेश्चन मार्क है। समझ में आ रहा है सबको? डायमेट्रिकली अपोजिट उनमें कुछ पैटर्न बनेगा। वह कौन सा पैटर्न सर? वही जो पहले बताए थे, या तो प्लस वाला या मल्टीप्लाई वाला या मल्टीप्लाई करके अंडर रूट वाला, कुछ ना कुछ उनमें से पैटर्न बन जाएगा। ढूंढे, चलो देखो यहाँ तो बहुत आसान लग रहा है मुझे। वन प्लस फिफ्टीन, उल्टा ये दोनों को ऐड करके देखो, वन प्लस फिफ्टीन कितना बना, सिक्सटीन। या फिर इन दोनों को ऐड करके देखो टिक वाले, सिक्स प्लस टेन सिक्सटीन। तो पैटर्न समझ में आ गया सर, सोलह बन रहा है। बस यही पैटर्न यहाँ लगा दो। तो अगर यहाँ पे सेवन लिखा हुआ है तो यहाँ क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा कि टोटल सोलह रहे। तो कैन वी से क्वेश्चन मार्क की जगह नाइन आएगा। नाइन सवाल का उत्तर होना चाहिए। नाइन बोले तो कौन सा अल्फाबेट, जे अगर टेन है तो <clears throat> ये F G H I I J I J, तो 9 स्टैंड्स फॉर आई, तो आई आंसर होना चाहिए। ऑप्शन सी सवाल का उत्तर हो जाएगा बेटा, ऑप्शन सी ही सवाल का सही आंसर है। देखो मजा आया सवाल करके, ये पता नहीं होता बच्चों को, लेकिन अब पता है आपको तो आराम से कर लोगे, कोई दिक्कत आएगी नहीं। ये लो एक सवाल और बता देता हूँ, ठीक है, दिक्कत नहीं आएगी कुछ भी। ऐसा ही क्वेश्चन है, हमने कहा कभी भी हम अल्फाबेट्स में देखेंगे तो सबसे पहले नंबरिंग तो दे ही देंगे, ठीक है, नंबरिंग दे दो आप, पैटर्न में दिखाता हूँ। ये 5 हो गया, ये कितना हो गया, आ, हाँ जी, ओ 15 था बेटा, ये 5 था, L M N O, M N O, तो ये 13 है, एन 14 है, N O, E F G H H I J, H I J, J 10 था, एच आई जे, ये 8 होगा, ये 1 हो गया, ये 4 हो गया, E F G H I I J I J I 9 हो गया। अब इनमें पैटर्न कैसे बनता है मैं बताता हूं। किन्हीं भी दो रोज का सम, मतलब या तो ये पैटर्न रोज पे लगेगा या ये पैटर्न कॉलम्स पे लगेगा, इन दोनों में से किसी एक पे लगेगा। कौन सा पैटर्न सर? या तो ऐड करके बन रहा होगा तीसरा नंबर, या सब्ट्रैक्ट करके, कुछ ना कुछ तो बन ही रहा होगा बेटा। जैसे अगर आप यहाँ देखें तो 5 है, यहाँ 13 है, ऐड करके तो 18 आता, कुछ नहीं बन रहा। लेकिन अगर मैं 13 में से 5 को माइनस करके देखूं तो 8 आता है, यहाँ 8 लिखा हुआ है, तो रोज पे फिलहाल तो बना है। यहाँ देखो, यहाँ भी बन रहा है क्या? बिल्कुल, देखो इस 15 में से ये 14 को माइनस करके 1 आता है, बस पैटर्न पता लग गया, यहाँ भी 1 है, यहाँ देखो इनका सब्ट्रैक्शन 8 था। तो पैटर्न कुछ वैसा ही बनेगा, या तो सब्ट्रैक्ट करके बनेगा रोज में, या प्लस करके बनेगा, या माइनस करके बनेगा। रोज में भी बन सकता है, कॉलम में भी बन सकता है, ठीक है, जिसमें बने उसमें देख लो। तो पैटर्न पता लग गया, डिफरेंस करके आ रहा है यहाँ 8 का, यहाँ 1 का, तो 8 और 1, अब इसमें भी वैसा ही होगा। तो इसका मतलब है क्वेश्चन मार्क में से 9 को सब्ट्रैक्ट करके क्या आना चाहिए, 4 आना चाहिए, यही 4 आना चाहिए ना। तो कहना इसे क्वेश्चन मार्क की जगह आएगा 13 बच्चों, और 13 होता है हमारा L M N O, O 15 होता है, M, M N O, M बनेगा, तो एम बनेगा तो आंसर ऑप्शन डी आंसर होना चाहिए। यही सवाल का सही उत्तर है। This is the right answer of this question. मैं आशा करता हूँ वीडियो पूरा बच्चों को अच्छे से समझ में आया। बच्चों वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, इससे यूट्यूब पे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों पे वीडियो पहुंचता है। आई एम श्योर आप मेरे वीडियोस एंजॉय करते हैं, आप educaptain को फॉलो करते हैं। और टाइम आ चुका है हमारा होमवर्क क्वेश्चन का। होमवर्क क्वेश्चन जरूर देता हूं मैं, बच्चे बताएं जिन बच्चों ने वीडियो वॉच किया है होमवर्क क्वेश्चन का ज-, आंसर जरूर दें बेटा। हम में भी मोटिवेशन तब तक रहता है जब आप लाइक करते हो वीडियो को और कमेंट करके बताते हो कि वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलिए time for homework question. Homework question हमारा ये वाला रहेगा, इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आपके होमवर्क का रहेगा हमें इंतज़ार। मिलते हैं इसी जोश इसी उमंग के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। Take care, bye to all of you.